नमस्कार मैं हूँ शत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News 24 की निव का भी काम करेगा ऐसे में जननानाइक जनता पार्टी ने तयारियों को अमली जामा पहनाते वे गाउं में भागदोड आरम बगर दी है जजपा के परदेश उपादेक्स एम कोचली हलके में पंचया चुनाओ परबारी अभिमन्यू राव ने कहा कि हमने तया कर लिया कि गाउं गाउं और वाड़ वाइज कारेकरताओं से राय शुमारी करेंगे और साथ ही पूछेंगे कि पंचया चुनाओ सिंबल पर लड़ा सिलाग होगी ट्रांसपर पोलिशी को लेकर प्रक्रिया आरंब हो गई है एक कोलेज में पांच वर्षे तैनाथ प्रोफेसर का ट्रांसपर पोलिशी में आना आनिवारी होगा जबकि तीन वर्षे कोलेज में पढ़ा रहे हैं प्रोफेसर भी अपनी इच्छा नुसा ट्रा प्रोफेसर को विवाग अतिरिक्त अलाउंस भी देगा वहीं जिनकी ग्राइमिन सिवा पूरी नहीं हुई है उनके लिए ग्राइमिन राज के महाविदयले बरने जरूरी है 27 स्थम्बर को ट्रांसपर के ओडर जारी होंगे अगनिपत योजना अपडेट आविदन का आज अंतिम दिन 25 सक्तुबर से 11 नौबर तक आयोजीत होगी भरती रेली भरती कारेले मुख्याले अंबाला 25 अक्तुबर से लेकर 11 नौबर तक खटगा स्थेडियम अंबाला केंट में अगनिपत योजना के तैत अगनिविरों के चैन के लिए रेली भरती का आयोजन करेगा हर्याना के अंबाला कैथल करनाल कुरूचेतर यम्नानगर पंचकुरा जिलों और केंदर साशित प्रदेश संडिगड के युवा जो पात्र मान दंडो को पूरा करते हैं वे 30 अगस तक जोईन इंडियन आर्मी.ni.in वेबसाइट पर अपना पंजीकन करवा सकते हैं यानी पंजीकन की आज आखरी तारिक है. केस में निचली अदालती फैसला सुना चुकी है. नारोदा गाउं से जुड़े मामले की सुनवाई अभी जारी है. ऐसी श्तीति में इसे जुड़े किसी भी केस पर अलग से सुनवाई की जरूरत नहीं है. आपको बताते चलें कि गुजरात के गोदरा स्टेशन पर 27 दी गई. करफ्य लगा दिये गाया. पुलिस को दंगाईयों को देखते हैं गोली मारने के आलदेश दिये गई. गोदरा गांड के बाद पूरे गुजरात में दंगे बड़क उठे. इन दंगों में 1046 लोग मारे गई. जिनमें 790 मुसल्मान तो वहीं 254 हिंदू थे. सौनाली का पी ए सुधीर पहले भी जा चुका जेल. दोस्त के नाम नेट हाउस लोन करवाकर पैसे खुद ले गया. किसान के 90 लाग भी हड़ पे. सौनाली फोगा ठत्यगांड के आरोपे सुधीर सांगवान का अपरादिक रिकोर्ड मिला है. मैं पेशे से वकील है और गो सुधीर भी दरजवा और जेल भी जाना पड़ा. हिसार के भी एक किसान के साथ 90 लाग रुपे की ठगी सुधीर ने की है. गैंक्स्टर लोरेंस का भांजा सचिन अजर बैजान में अरेस्ट भाई अन्वोल कनाड़ा से कीनिया भागा विदेश मत्राले ने पंजया पुलिस से क्रिमिनल हिस्ट्री मांगी. पंजयाबी सिंगर शिद्धु मुशेवाला हत्याकांड के मास्ट माइंड सचिन थापन को अजर बैजान में अरेस्ट कर लिया गया है. वहीं गैंक्स्टर लोरेंस का भाई अन्वोल कनाड़ा से कीनिया पहुँचने की खबर है. ये दोनों मुशेवाले के कातल से पहले फरजी पास्पोर्ट पर भाहर चोड़ कर भाग गये थे. इसका पता चलता है पंजाब प को ले लोकर से कुछ नहीं मिला, पीम नी जाच कराई. दिली की सराब नीति में गड़बडी के मामले में जाच में जुटी. सीबिया ने मंगलवार को डिप्टी सियम मनीज सिसोधिया के लोकर की तलास ली. गाजयाबाद के वसंद्रा सेक्टर 4 की पंजाब नेशनल बैंक में सिसोधिया का बैंक लोकर है. सीबिया की टीम ने बैंक में 45 मिनट तक लोकर की जाच की. इस दोरान मनीज सिसोधिया और उनकी पतनी सीमा को यहां बुलाया गया. दिली के डिप्टी सियम बनने से पहले मनीज सिसोधिया गाजयाबाद के इसी वसंद्रा इलाके में रहत सारी जांच में मेरा परिवार पाक साफ है ये सचाई की जीत है पीम ने मेरे लोकर की जांच कराई मुझे 2-3 महीने की जेल भेजने की साजिस हो रही है महिलाओं के लिए दिल्ली सबसे ऐसरक्षित मुंबाई दूसरे तो वहीं बैंगलोर, तीसरे नमबर पर राजधानी में एक साल में महिलाओं पर अपराज के मामले 14% बढ़े दिल्ली देश में महिलाओं के लिए सबसे ऐसरक्षित चहर है नेशनल क्राइम रिकोर्ड ब्यूरो यानी NCRB के आंकडों के अनुसार दिल्ली में साल 2020 में महिलाओं के खिलाब 9722 अपराज दर्ज किये गए थे जो 2021 में 40% बढ़कर यानी 3822 में पहुंच गए दिल्ली के बाद मुंबई 5543 मामलों के साथ दूसरे नमबर और बैंगलूर 3127 मामलों के साथ तीसरे नमबर पर है देश के 19 बड़े सहरों में महिलाओं के खिलाब वेकुल अपरादों में से अकेले दिल्ली में 32% अपराद दर्ज किये गए हैं आंकडो के अनुसरे दिल्ली में 2021 में हर दिन दो नावालिक लड़कियां दूसकरम का शिकार बनी 31 अगस्त तक कर लें ये दो काम PM किसान योजना के लाबारती और PNB के खाता दर्ग जल्द से जल्द करा लें के वाईशी नहीं तो होना पड़ सकता है परेशान अगस्त महीना खात मोने में अब शिर्फ दो दिन का समय बचा है ऐसे में अगर आप PM किसान समाने दियोजना का लाब ले रहे हैं तो 31 अगस्त यानि कल तक EKYC कराना जरूरी है ऐसा नहीं करने वाले किसानों को अगली किस्त का पैसा नहीं मिलेगा इसके लावा के फार्म में लेंगे उसे बरकर और साथ में जरूरी डोकुमेंट को अटेज कर जमा कर दीजिए फार्म जमा करने के बाद आपका खेवाईसी अपडेट हो जाता है सरकारी नोकरी अपडेट हरियाना पुलिस में स्पेशल पुलिस ओ आफिसर्स के 141 पदोपर निकली बरती उमिद्वार 16 स्टंबर तक करें आविदन हरियाना पुलिस अधिनियम 2007 के दारा 21 के तैट फरिदाबाद में 141 स्पेशल पुलिस ओफिसर्स यानि एपियो की भरती किया जानी है इस भरती के लिए आविदन के आगरी तारिक 16 स्टंबर है हरियाना पुलिस में भरती चाहने वाले कंडिडेट्स को पुलिस अधिक कार्याले सेक्टर 21 परिदाबाद में शेना साका में संपरक करना होगा आविदन फारम जांच 16 स्टंबर के बाद किया जाएगी और फिर भरती परकरिया शुरू होगी योगेता की बात करें तो उम्मिद्वारों को कम से कम बारमी पास होना चाहिए साथ ही उम्र की बात करें तो कम से कम 25 साल और अधिकतम उम्र 50 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए उम्मिद्वारों का सेलेक्शन इंटर्यू के जरी किया जाएगा आज खबरों बशित नाई देखते रिये CWB हिंदी न्यूज नमस्कार